नमस्कार दोस्तों, पहाड़ी आयुर्वेदिक में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं फिर एक बार काली तुलसी के फायदों के बारे में बताऊंगा। और ये तुलसी का पौधा है, इसका पहचान कर लीजिए। इस समय काली तुलसी, श्याम तुलसी फूलों से लदा हुआ है और इसके फूलों के साथ साथ बीज भी इसके काफ़ी मात्रा में भरे हुए हैं। दोस्तों, काली तुलसी का असली पहचान यह है कि इसके पत्ते तो काले काले होते हैं, प्लस इसके जो डंठल हैं वह भी श्याम कलर होते हैं, इसलिए इसे श्याम तुलसी के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, तुलसी के पांच प्रजाति होते हैं। पांचों प्रजाति में सबसे उत्तम प्रजाति का तुलसी इसी को माना जाता है। यह दर्द, खांसी, बुखार, सर्दी, पेट के अंदर एसिडिटी, कब्ज, किसी तरह के वायरस बीमारी को यह दूर करता है। यह पौधा एक तरह से एंटीबायोटिक, एंटीसेप्टिक माना जाता है। दोस्तों, यह आयुर्वेदिक औषधि गुणों से भरा हुआ पौधा है। दोस्तों, इसके चार पाँच छः पत्ते को चबाने से मुंह के अंदर के जो बदबू होता है वह दूर हो जाता है। दांतों के अंदर पैरिया हो या खून मवाद निकलता हो तो इसके पत्ते को मात्र चबाने से ही दांतों खून मवाद पैरिया बिल्कुल ठीक हो जाता है। और किसी तरीके का सर्दी जुकाम हो, खांसी हो तो इसके पत्ते को काढ़ा बनाकर पीने से बिल्कुल राहत मिलता है, आराम मिल जाता है। दोस्तों, ये जो तुलसी का फूल दिख रहा है, इस फूलों के अंदर काले काले बीज होते हैं। उन बीजों को करीबन 5ग्राम बीज को पान में रखकर खाने से स्तंभ शक्ति बढ़ता है, शरीर के अंदर खून साफ होता है और दोस्तों पीर भी बढ़ता है। धातु रोग में भी काफ़ी फायदेमंद है। इसके बीजों के अंदर का जो चूरन बनाकर मिश्री मिलाकर सुबह शाम एक एक चम्मच खाने से हर तरह की कमजोरी, मर्दानगी कमजोरी भी दूर होता है। दोस्तों, कटे फटे हुए जख्म में भी इसके पत्ते का पेस्ट बनाकर लगाने से वह जख्म जल्दी जल्दी भरने लगता है और दांत खाज, खुजली, एक्जिमा में भी इसके पत्ते का पेस्ट लगाने से काफ़ी फ़ायदा मिलता है, क्योंकि यह एक एंटीबायोटिक, एंटीसेप्टिक, एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरस नाम का औषधि है। इसके अंदर इस तरह के केमिकल के गुण पाए जाते हैं। दोस्तों, यह श्याम तुलसी का पौधा करीबन तीन फुट से पाँच फुट तक भी पाए जाते हैं और कहीं-कहीं तो दस फुट का भी देखा गया है। दोस्तों, सीने में जमे हुए कफ को भी यह निकाल कर बाहर कर देता है। अगर इस, इसका चूरन भी मिलता है आयुर्वेदिक स्टोर में, अगर चूरन ले लीजिए, ज़्यादा नहीं दस ग्राम चूरन को दस ग्राम गुड़ में लपेट कर रात में सोते समय खाइए। दस दिन के अंदर आपके सीने में जमे हुए कफ बिल्कुल निकल जाएंगे। और अगर इसका आप काढ़ा बनाकर प्रतिदिन पीते हैं तो आपके शरीर के अंदर स्टेमिना पावर बढ़ेगा, जिससे रोग से लड़ने की क्षमता भी बढ़ेगा। दोस्तों, काली तुलसी बहुत ही फायदेमंद है। इस तुलसी का काढ़ा बनाकर सदा पीना चाहिए, यह बहुत ही फायदेमंद है और इसे घर आंगन में भी लोग लगाते, इसका पूजा पाठ भी करते हैं। तो आज की हमारी महत्वपूर्ण जानकारी दोस्तों बस इतनी है। हमारी जानकारी अगर आपको अच्छा लगे तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, पहाड़ी आयुर्वेदिक।